आज से 10 दिन पहले खबर सामने आई थी कि भारत के द्वारा अपने न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम का जो दूसरा स्टेज है उसमें प्रवेश कर लिया गया था। हमने इसको लेकर वीडियो भी बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो इसको ज़रूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों ये वाली जो डेवलपमेंट है डोमेस्टिकली तो भारत के लिए बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट मानी जा रही थी, अब कहा जा रहा है कि ये इंटरनेशनली भी एक बहुत बड़ी डिसरप्शन साबित होने वाली है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो न्यूक्लियर एनर्जी के जो दुनिया भर में लीडर्स माने जाते हैं, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हुआ, वहाँ पर भी ये वाली टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है। अगर मैं nuclear reactor technologies of America की बात करूँ तो वो मेनली दो तरह की रिएक्टर टेक्नोलॉजीज पर ही डिपेंडेंट है। एक तो है लाइट वाटर रिएक्टर टेक्नोलॉजीज, जो कि अमेरिका ऑलमोस्ट पिछले छः साठ सालों से इस्तेमाल करता आ रहा है, और उसके बाद एक उनकी जो नई टेक्नोलॉजी है वो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर टेक्नोलॉजीज़ की है, जिसमें कि वो छोटे-छोटे न्यूक्लियर रिएक्टर्स को बनाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने भी जो इंडिया के द्वारा अचीव किया गया है उन, उनके द्वारा भी अचीव नहीं किया गया है। सिमिलरली अगर जर्मनी की बात करें, जो कि अगेन एक बहुत बड़ा लीडर माना जाता था in the field of nuclear energy, वो भी उन्होंने तो बल्कि अब न्यूक्लियर रिएक्टर्स को बनाना ही बंद कर दिया है, लेकिन जितने भी साल उनके द्वारा न्यूक्लियर रिएक्टर्स को बनाया गया, चलाया गया, उन्होंने भी इस टेक्नोलॉजी को अचीव नहीं किया था, इस माइलस्टोन को अचीव नहीं किया था, जो कि आज भारत के द्वारा अचीव कर लिया गया है। कहा जा रहा है कि अब भारत ऐसे न्यूक्लियर रिएक्टर्स को बनाने की रेस में लग चुका है जिसमें कि हमें यूरेनियम की डायरेक्टली आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। आप लोग देख पाएंगे आर्टिकल आज मॉर्निंग ही सामने आया है, डेक्कन हेरल्ड की खबर है, ऑनवर्ड टू थोरियम, मतलब कि अब हम ऐसे रिएक्टर्स बना रहे हैं जो कि डायरेक्टली थोरियम बेस्ड रिएक्टर्स हैं, जिसमें कि हमें डायरेक्टली यूरेनियम का जो फ्यूल है उसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी ही नहीं। इसकी कवरेज जगह जगह पे हो रही है और भी कई सारे आर्टिकल सामने आए हैं जो कि बताते हैं कि जो भारत का इंडिजिनस फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है ये एक नया ग्लोबल डिसरप्टर साबित होने वाला है, और ये इंडिया की जो कैपेबिलिटीज़ हैं एडवांस्ड न्यूक्लियर साइंसेज में, इसको भी इसने यहाँ पे प्रूव कर दिया है। बात करेंगे दोस्तों इस पूरे रिएक्टर के बारे में, जिसकी, जिसको हम प्रेशराइज फास्ट ब्रीडर रिएक्टर कह रहे हैं, क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं, क्या इसकी खासियत है, एंड साथ में ये भी डिस्कस किया जाएगा कि इस पर्टिकुलर रिएक्टर के बाद क्यों अब भारत को Nuclear Supplier Group Membership की आवश्यकता है ही नहीं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, हमारे करोलबाग सेंटर में Unacademy का जो ऑफलाइन सेंटर है वहाँ पे नए बैचेस अनाउंस कर दिए गए हैं from the twenty ninth of March, जिसमें कि और 2026 के जो बैचेस हैं वो शुरू करवा दिए गए हैं। अगर आप इनमें एनरोल करना चाहते हैं तो प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको एक बिटली लिंक दिया हुआ है, उस बिटली लिंक पे जाकर के आपको क्लिक करना है, मेरा नाम चूज़ करना है, जो भी आपके मन में डाउट या क्वेरी है उसको वहाँ पे भरना है एंड हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, गाइडेंस प्रोवाइड करेगी और साथ में आपको एनरोलमेंट के टाइम पे डिस्काउंट्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। ऑल राइट, सबसे पहले जो हमने रिएक्टर टेक्नोलॉजी जो हमने अचीव करी है उसको समझ लेते हैं। इस रिएक्टर को कहा जाता है प्रेशराइज्ड फास्ट ब्रीडर रिएक्टर। इसके नाम में ही ब्रीडर आता है, मतलब कि ये एक ऐसी मशीन है which produces more nuclear fuel than it consumes. मतलब कि अगर आप इसमें एक्स डालते हैं तो आपको एक्स से ज़्यादा फ्यूल यहाँ पे प्रोड्यूस होता देखने को मिलता है। और ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन माना जाता है भारत के लिए, बिकॉज इसके साथ India has now entered the stage two of its three stage nuclear power programme, जो कि हमारे जो न्यूक्लियर एनर्जी के फादर हैं डॉक्टर होमी भाभा, उन्हीं का एक ब्रेन चाइल्ड था और उन्हीं का जो प्रोग्राम था उसमें आज हम लोग सेकंड स्टेज में एंट्री ले चुके हैं। इसको समझने के लिए मैं आपको ब्रीफली जो थ्री स्टेजेस हैं उसको समझा देता हूँ। जो स्टेज नंबर वन है ये तो हम लोग सुनते ही आ रहे हैं। हमारे जितने भी इंडिया में जो भी न्यूक्लियर रिएक्टर्स बने हुए हैं, कलपक्कम में, कुदनकुलम में, इवन उसके अलावा जितने भी हैं वहाँ सभी में हमारा स्टेज वन का न्यूक्लियर रिएक्टर ही लगे हुए हैं, जिसमें कि हम लोग प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। ये वाले जो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर्स होते हैं इसमें हम लोग नेचुरल यूरेनियम 238 का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब इसमें आप लोग यूरेनियम 238 का इस्तेमाल करते हैं तो इसका जो प्रोडक्ट है वहां से निकल कर आता है डिप्लीटेड यूरेनियम एंड साथ में प्लूटोनियम। ये वाला जो प्लूटोनियम निकल कर आता है इसको हम लोग प्लूटोनियम 239 बोल देते हैं और ये वाला प्लूटोनियम अल्टीमेटली सेकेंड स्टेज में इस्तेमाल हो जाता है। अब सेकेंड स्टेज की खास बात यही है कि हम लोग प्लूटोनियम 239 का इस्तेमाल करेंगे along with small quantities of uranium 238, but the best part is कि इसमें अब हम लोग साथ में थोरियम का भी इस्तेमाल करने लग जाएंगे। तो बेसिकली प्लूटोनियम, उसके बाद साथ में यूरेनियम एंड हम लोग थोरियम का इस्तेमाल करेंगे। और यही इसकी सबसे बड़ी खास बात है बिकॉज इंडिया के पास जो थोरियम के भंडार हैं वो भारी मात्रा में अवेलेबल हैं। अगर मैं ओवरऑल ग्लोबली बात करूं तो 25% से भी ज़्यादा जो ग्लोबल थोरियम के रिजर्व्स हैं वो केवल इंडिया में ही देखने को मिलते हैं। आंकड़ों की बात करूं, नौ सौ हज़ार टन से भी ज़्यादा का थोरियम हमें भारत में देखने को मिलता है, जिसमें मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन आंध्र प्रदेश, उसके बाद तमिलनाडु, ओडिशा, केरला, वेस्ट बंगाल जैसे स्टेट्स में आपको देखने को मिल जाता है। यही हमारी सबसे बड़ी पावर थी और इसी पावर को हम लोग यूज़ करना चाहते थे, इसीलिए हम लोग काफ़ी अरसे से स्टेज टू पे आने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन अब हम लोग फाइनली आ चुके हैं। इसका परिणाम क्या होगा, एक बार हम लोग स्टेज टू को प्रॉपरली परफेक्ट कर लेते हैं तो ऑब्वियसली स्टेज टू से हम लोग स्टेज थ्री में एंटर कर लेंगे, और स्टेज थ्री में तो द बेस्ट पार्ट इज कि हम लोग यूरेनियम 233 को प्रोड्यूस करेंगे और वहाँ पर भी हम लोग इसके साथ थोरियम का इस्तेमाल करेंगे और ये एक सेल्फ सस्टेनेबल स्टेज बन जाती है, मतलब कि आपको बाहर से कोई भी और फिर एक्स्ट्रा फ्यूल डालने की आवश्यकता पड़ती ही नहीं है। नाउ ये क्यों अपने आप में बड़ी बात है? नंबर वन, क्योंकि ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है, तो इसमें आपका पास जो फ्यूल बन रहा है ये ज़्यादा बन रहा है as compare to the fuel जो कि कंज्यूम हो रहा है। नंबर टू, इसमें न्यूक्लियर वेस्ट जो जनरेट होता है वो बहुत कम है, तो ये भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। नंबर थ्री, हमारे पास थोरियम की कोई कमी नहीं है। आज की डेट में कहा जाता है कि हमारे पास जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो केवल हमारी करंट एनर्जी नीड्स को मीट कर सकती है, लेकिन हमारी जो विकसित भारत की एनर्जी डिमांड्स हैं वो करंट एनर्जी नीड्स से ऑलमोस्ट थ्री एंड हाफ टाइम्स हैं, और पूरे दुनिया में कोई ऐसा सोर्स नहीं है जो कि इतनी एनर्जी को प्रोड्यूस करेगा जितना कि थोरियम हमारे लिए प्रोड्यूस कर सकता है। इसीलिए कहा जा रहा है कि ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है डोमेस्टिकली भारत के लिए, क्योंकि अब हमारी डिपेंडेंस किसी भी और सोर्स के ऊपर ख़त्म हो सकती है। और इसी बेसिस पे कहा जा रहा है कि हमें Nuclear Suppliers Group की मेंबरशिप की आवश्यकता होगी ही नहीं। आपको याद करवा दूं, इंडिया एनएसजी की मेंबरशिप काफ़ी लंबे टाइम से रिक्वेस्ट कर रहा था, डिमांड कर रहा था, बिकॉज अगर हम लोग उसका मेंबर बन जाते हैं तो इससे इंडिया का जो एक्सेस है to state of the art nuclear technology for from other members of the group ये बन जाता। लेकिन अगेन जब से इंडिया कोशिश कर रहा है तब से चाइना हमारी मेंबरशिप को ब्लॉक कर रहा था, कहते हुए कि इंडिया ने एनपीटी को साइन नहीं किया है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे इंडिया की एनएसजी की मेंबरशिप को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। परिणाम ये था कि हम लोग मेंबर नहीं बन पा रहे थे, लेकिन अब हमें एनएसजी की मेंबरशिप की रिक्वायरमेंट ही नहीं होगी, क्योंकि हमारा जो टोटल यहाँ पे न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम है वो डिपेंडेंट हो जाएगा थोरियम पे, और पुरानी स्टेजेस से निकलने वाला जो फ्यूल है वो हमारे पास अवेलेबल होगा ही, और थोड़ा बहुत यूरेनियम तो इंडिया के पास भी अवेलेबल है। तो ओवरऑल हमारा जो इम्पोर्ट है या हमारा जो यूरेनियम हम बाहर से आयात करते थे वो हमें अब लेने की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली हम लोग थोरियम का इस्तेमाल करेंगे, प्लूटोनियम का इस्तेमाल करेंगे और थोड़ा बहुत यूरेनियम जो कि वैसे भी हमारे पास अवेलेबल देखने को मिल ही जाता है। दैट इज़ वाई कहा जा रहा है कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये ग्लोबल लेवल पर भी बहुत सारी चीज़ों को डिसरप्ट करने वाली है। हाँ, कुछ कुछ चैलेंजेस हैं जो कि हमें यहाँ पर पूरे करने होंगे। एक प्रेशराइज्ड फास्ट ब्रीडर रिएक्टर से नहीं होगा, अभी हमने केवल एक बनाया है कलपक्कम में, हमें ऐसे और बहुत सारे बनाने पड़ेंगे। एंड फ्यूल रिसाइकलिंग जो कि एक रिएक्टर को सस्टेनेबली तरीके से उसी को घुमा के फ्यूल को इस्तेमाल करता रहता है। वहाँ पर फ्यूल रिसाइकलिंग की एक टेक्नोलॉजी है जो कि हमें क्रिएट करनी होगी, वो उस पर भी हमने काम करना शुरू कर दिया है। अगर वो चीज़ भी हो जाती है उसके बाद हम लोग इस प्रोसेस को कंप्लीटली परफेक्शन पे ले आएंगे। So overall it's a very very big milestone. And मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि डॉक्टर होमी भाभा का जो विजन था, जो उनका स्पिरिट था, उसकी हमें दाद देनी होगी। उन्होंने आज से 60 साल पहले सोच लिया था कि अगर हम लोग थोरियम बेस्ड एनर्जी प्रोग्राम बनाते हैं तो हमें किसी और पे डिपेंडेंसी नहीं होगी, और आज इंडिया को वही देखने को मिल रहा है। Also we must thank Bhavini, जो कि यहाँ पे हमारी कंपनी है जिसने कि इस प्रेशराइज्ड फास्ट ब्रीडर रिएक्टर को बनाने में हेल्प करी है। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा कि यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 के लिए कुछ पॉडकास्ट Unacademy लेकर आई है, जिनको अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डेफिनेटली देखिएगा। इससे आपको अपने एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लास्ट मिनट टिप्स भी हासिल हो सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.